Hello friends, welcome to my channel. और कैसे हैं आप सभी? तो आई होप आप सभी लोग अपने अपने घरों में ठीक से होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो आज मैं आपके साथ एक ख़ास रेसिपी शेयर करने वाली हूँ और ये स्पेशली बच्चों की डिमांड पे है। तो मैंने बनाई थी masala noodles और Maggi. सभी को बनानी आती है फ्रेंड्स, बहुत ही ईजी होती है और खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। तो वैसे तो ये फ़ास्ट फ़ूड अनहेल्दी होता है, लेकिन इसको हेल्दी बनाने के लिए इसमें डाली थी मैंने ढेर सारी वेजीज़। तो वो मैं आपको दिखा चुकी हूँ कि मैंने प्याज, टमाटर और शिमला मिर्च इसमें डाली थी। तो Maggi को बनाती हूँ मैं तड़का लगा के तो मैंने डाल दिया है ऑयल तड़के के लिए। और जब हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा तब मैं इसमें डाल दूँगी हमारी जो शिमला मिर्च होती है, कैप्सिकम। तो कैप्सिकम डालने के बाद मैं डाल दूँगी इसमें प्याज और सिर्फ़ टमाटर को छोड़ के हमें बाकी जितनी भी आप जो भी पसंदीदा आपकी वेजेस हो ना, आप इसमें डाल सकते हैं। तो वो मैंने इसमें डाल दी है। और बीन्स भी मेरे पास थी, लेकिन बच्चे बीन्स नहीं खाते हैं ना इसमें तो शिमला मिर्च खा जाते हैं। तो इसको लगभग हम दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पे भूनेंगे और बस ऐसे ही थोड़ा सा इसका थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएँगे। और ये देखिए सॉफ्ट हो चुकी हैं, ये दो मिनट हो चुके हैं। और इसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी थोड़े थोड़े से मसाले, क्योंकि मैं डालती हूँ मसाले इसमें और मसालेदार Maggi बनाती हूँ। तो हाफ़ चम्मच मैंने इसमें डाल दी है लाल मिर्च, रेड चिली। और हल्दी भी मैं इसमें डालूँगी कलर के लिए तो मैंने थोड़ी सी इसमें हाँ, हल्दी डाल दी है आधा चम्मच लगभग। और उसके बाद थोड़ा सा इसको पकाएँगे और उसके बाद जो हमारे टमाटर हैं हमने बारीक काट के रखे हुए वो भी हम इसमें डाल देंगे। और अब हम इसे और पकाएँगे। तो टमाटर को पकने के लिए नमक डालना ज़रूरी होता है तो इसलिए इसमें हमें नमक भी डालना पड़ेगा। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसमें डाल दिया है आधा चम्मच नमक तो आप स्वाद अनुसार नमक ऐड कर सकते हैं। अरे वही masala noodles बन रहे हैं और चटपटी हम मेरे बच्चों को तो चटपटा ही पसंद आता है ज़्यादा। और ये देखिए थोड़ा सा इसमें हमें इसे पकाना है लगभग दो मिनट के लिए और अब मैं डाल दूँगी इसमें Maggi. तो noodles जो आपके पास हो, मेरे गाँव में तो आजकल यही वाली मिल रही है तो मैंने यही बना दी थी बच्चों के लिए। और जो इसके साथ मसाला मिलता है वो भी मैंने साथ में इसमें डाल दिया है तो वो भी आप इसमें डाल दें। अरे Maggi noodles आपको बनाना क्या सिखाऊँगी मैं? Maggi तो सभी को बनानी आती है, लेकिन मैं किस तरीके से बनाती हूँ, मैं आपके साथ जस्ट बस वही शेयर कर रही हूँ। और इसको मैं थोड़ा सा इस तरह से रोस्ट कर लूँगी और उसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो मैं इसमें डाल दूँगी लगभग दो गिलास पानी और दो के गिलास पानी में ये पक जाएगी अच्छे से, क्योंकि मुझे बहुत ड्राई ड्राई Maggi अच्छी नहीं लगती और मेरे बच्चे भी थोड़ी सूपी noodles खाते हैं। तो इसका ढक्कन बंद करके इसको पकाया मैंने हाँ, लगभग दो से तीन मिनट के लिए, ताकि जो इसमें वेजेस है वो भी अच्छे से पक जाए और उनका पूरा फ्लेवर इसमें चला जाए। और ये देखिए दो मिनट बाद मैंने ढक्कन खोला है और हमारी मैगी जो है बहुत ही अच्छे से बन के तैयार हो गई है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। और इसमें ना फ्रेंड्स ऐसी खुशबू आ रही है जैसे हम मार्केट में चाउमीन नहीं खाते हैं, बिल्कुल वैसा फ्लेवर आ रहा है इसमें, वैसी खुशबू आ रही है। और बच्चे तो देख के बहुत ही एक्साइट हो रहे हैं क्योंकि मैं ना इन्हें बहुत कम खिलाती हूँ नूडल्स, क्योंकि फ़ास्ट फ़ूड हेल्दी नहीं होता है। बट कभी कभी बीच में खिला देते हैं हम जब बच्चे ज़्यादा ज़िद करते हैं और फिर बच्चों का तो ना मन होता है चिटर पुटर खाने का। तो इतनी अच्छी मैगी देख के भाई इस वीडियो को एक लाइक तो बनता है और अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करने में कंजूसी मत कीजिएगा। और भाई अगर वीडियो पसंद आई हो ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो इस वीडियो का एंड होने वाला है यहीं पे ही और अभी जाइएगा मत कहीं क्योंकि मैं आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग सी चीज़ दिखाने वाली हूँ। और अगर आपने वीडियो एंड तक देखी होगी तो आप इसे देखेंगे और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो ये स्पेशली मैंने अपने व्यूवर्स के एंटरटेनमेंट के लिए किया है और अगर आप इसके देख के खुश होते हैं और आपको हंसी आती है तो प्लीज़ मुझे बताइएगा ज़रूर। तो मैं आपके ना प्यारे प्यारे कमेंट का वेट करूँगी और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मैं दिन में कपड़ों की तय लगा रही थी और वहाँ पे नैना भी थी और साथ में मैं गाना भी गा रही थी। तो उसके क्लिप मैंने यहाँ पे रिकॉर्ड करी थी, वही आपको दिखा रही हूँ।
होई ना बड़ियाँ जो तुड़का लाना हो ठेकेदारनी हो ठेकेदारनी इना बड़ियाँ जो तुड़का लाना हो ठेकेदारनी ओ ठेकेदारनी ना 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 मनाने तेरे हो ठेकेदारनी हो ठेकेदारनी इधर इधर रखने नैना वाले इधर।
मम्मा ये पापू
लाना हो ठेकेदारनी
मम्मा का छंटा मैं पापा का ये।
ए भैया का। आप तेरे पापा का ही है।
भैया का ये। देखो ये भैया का ये। मम्मा ये भैया का।
हाँ।
इसके साथ में तो इसके साथ मैं तो हो गया।
हम्म। हो ठेकेदारनी होई ना बढ़िया जो तुड़का लाना हो ठेकेदारनी ऊँची तेरो रे गोरू हो अम्मा मेरी नहीं झाड़ू दे। ऊँची तेरो रे गोरू हो।